मेरा बच्चा मेरे आँख के सामने डे बाय डे ये बैक जा रहा है और मैं कुछ कर नहीं पा रही हूँ इसके लिए। ये हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है कि सरकार भी हमारी मदद कर रही है और अब हमारा जो कॉन्फिडेंस है अब थोड़ा और बढ़ गया है कि सरकार भी हमारे साथ आ गई है।
एक प्यारा मासूम बच्चा जिसके नन्हे कदम घर में पड़ने से घरों में खुशियाँ छा जाती है। एक मासूम बच्चा जिसकी उम्र सिर्फ खिलौनों से खेलने की होती है, ऐसे ही बच्चों की हम आपको तस्वीर दिखाएंगे और उसकी कहानी बताएंगे तो आप भी रो पड़ेंगे, क्योंकि 10 माह का बच्चा जिसका नाम आयांश है, उसे Spinal Muscular Atrophy नामक बीमारी है, जिसे सिर्फ एक Injection से उसकी ज़िंदगी बचा सकती है और उस Injection का दाम 16 करोड़ रुपया है। आज हम वहीं Patna के आयांश जो 10 माह का बच्चा है जिसे यह बीमारी है, आज हम उनके पेरेंट्स से बात करेंगे। हम उनके घर पे आज मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि आखिर ये बीमारी उन्हें कैसे पता चली और आगे ये क्या क्या प्रयास कर रहे हैं ये बीमारी 16 करोड़ रुपया जमा करने के लिए। क्या नाम हुआ?
मैं नेहा सिंह मैम।
तो आपको इस बच्चे के बारे में कैसे जानकारी मिली इस बीमारी के बारे
मैम ये जब जन्म लिया था तो एकदम नॉर्मल था, दो महीने तक सब कुछ सही चला। उसके बाद मैम ये इसका मूवमेंट एकदम स्लो हो गया, मतलब लेग का मूवमेंट एकदम ख़त्म, हैंड मूवमेंट बिल्कुल स्लो, ऐसा होने लगा। उसके बाद हमें लगा कि शायद इसे कुछ है, क्योंकि बच्चे डे बाय डे बढ़ते हैं ना कि घटते हैं। इसके साथ मैम ऐसा ही हो रहा था। हम चाइल्ड स्पेशलिस्ट के पास गए, उन्होंने बोला कि इसका एमआरआई कराओ। एमआरआई हुआ इसका मैम, उसमें कुछ कॉम्प्लिकेशन निकला। फिर हम न्यूरो के पास गए, बैंगलोर न्यूरोलॉजिस्ट के पास गए। बैंगलोर में मैम पता चला हमें कि इसे हाइपोटोनिया है। तो सर ने बोला कि आप थेरेपी चार महीने कराओ और ये ठीक हो जाएगा, और कुछ मेडिसिन दिया। चार महीने तक ये सब चला। उसके बाद फिर मैम हम वापस आए और ये सब चलते रहा। उस पिछले दो महीने से मैम ऐसा इसके साथ हो रहा था ना कि जो इसका नेक कंट्रोल आ चुका था वो नेक कंट्रोल बिल्कुल ख़त्म हो रहा था। मतलब एटी परसेंट इसका नेक कंट्रोल आ चुका था, ये एकदम स्टडी ऐसे रखता था। बट आ, मैं देख रही थी कि कुछ दिनों से ये बिल्कुल आ, एकदम कंट्रोल ख़त्म हो गया इसका। उसके बाद क्या हुआ कि मुझे लगा कि नहीं, इसे हाइपोटोनिया नहीं है, कुछ और है। फिर हम डॉक्टर गुंजन के पास गए। डॉक्टर गुंजन न्यूरोलॉजिस्ट हैं, वो बोले कि इससे आप निम्हांस लेते जाओ, निम्हांस बैंगलोर, क्योंकि जो टेस्ट है वो यहाँ नहीं है, Patna में नहीं है, आप निम्हांस लेते जाओ। हम लोग निम्हांस लेकर गए। निम्हांस में मैम ऐसा हुआ कि और कुछ टेस्ट हुआ इसका, वो टेस्ट का रिपोर्ट सब नॉर्मल आया, लेकिन जो जेनेटिक टेस्ट हुआ SMA टाइप वन का, वो मैम पॉजिटिव आया इसका। तो रिपोर्ट पॉजिटिव आया, उसके बाद तो फिर मतलब हमारी लाइफ ही चेंज हो गई बिल्कुल, क्योंकि हमने सुना था कि अ, और सर ने बताया कि ऐसे में जो ऐसी बीमारी है ना जिससे कि मसल्स जो है डे बाय डे एकदम लूज़ पड़ते जाते हैं, मतलब बच्चे की लाइफ एक्सपेक्टेंसी उसमें 18 से 24 महीने ही होती है। तो ये ये हमारे लिए तो मैम बहुत ज़्यादा मतलब एकदम बहुत क्या बोलूँ मैं, एकदम ख़राब न्यूज़ था कि हमारा बच्चा 18 से 24 महीना ही रह पाएगा हमारे पास। हम बिल्कुल होप छोड़ चुके थे। सर ने बोला ये Injection इंडिया में तो है ही नहीं, खैर आपको यूएसए से मंगवाना होगा, मैं दे दूँगा लेकिन इंतज़ाम आप लोग खुद करें, ऐसा बोला। तो स-, ये जो अमाउंट है मैम ये अफोर्डेबल नहीं है, मतलब हम तो मिडिल क्लास फैमिली हैं, जो रिच पर्सन भी हो उनके लिए भी ये अफोर्डेबल अमाउंट नहीं है। तो फिर हम 2-3 दिन काफ़ी मेरे घर में, मतलब मैं तो खैर माँ हूँ तो मैं बहुत ज़्यादा रो रही थी, मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं करूँ तो क्या करूँ। अब मेरा बच्चा मेरे आँख के सामने डे बाय डे ये बैक जा रहा है और मैं कुछ कर नहीं पा रही हूँ इसके लिए। फिर मैम एक दिन क्राउड फंडिंग के बारे में सुना था। एक्चुअली इंडिया में इससे पहले 2-3 बच्चों को हो चुका है ये डिजीज़, तो उन उनके पेरेंट्स ने क्राउड फंडिंग की और वहाँ के गवर्नमेंट की हेल्प से अ, उसका ट्रीटमेंट कराया और वो ट्रीटमेंट काफ़ी सक्सेस भी हुआ मैम। एक बच्ची है जो अभी 11 महीने की होने जा रही है, अ, उसे Injection 5 महीने पहले, पहले ही पड़ा था, वो बिल्कुल सही हो रही है। तो फिर मुझे लगा कि चलो जो टाइम है मैं उसमें कुछ तो करूँ जिससे कि मेरा बच्चा शायद उस स्ट्रगल के कारण मेरे पास रहे। तो मैं क्राउड फंडिंग करना शुरू किया हमने मैम। उसके बाद मैम आप देख रही हैं जैसा कि पिछले 5-6 दिनों से तो मतलब ऐसा लग रहा है ना कि सारे Bihar वाले लोग हो या इंडिया के कहीं भी बैठे हुए लोग हो या बाहर से भी, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, मतलब वहाँ के लोग भी हमें फंडिंग दे रहे हैं, बच्चे के लिए डोनेट कर रहे हैं। और सिर्फ मैम मिडिल क्लास फैमिली ही नहीं, मिडिल क्लास, रिच क्लास, कहना चाहूँगी कि जो सब्जी बेचते हैं, मतलब आप समझ सकती हैं जो सब्जी बेचते हैं, जो, जो कि जिनकी कमाई खुद ही बहुत कम होती है, वो मैम हमारी मदद कर रहे हैं। तो इससे बड़ी उपलब्धि हमें और कुछ नहीं है कि इतने मतलब वो लोग हमारे लिए बस भगवान बन के आए हैं कि भाई इससे तो मैम मुझे लग रहा है कि मेरा बच्चा बच जाएगा मैम।
सरकार से कितनी उम्मीद है कि वो मदद करेंगी?
सरकार से मैम बहुत उम्मीद है। अ, सरकार अ, अभी दो तीन दिनों से सरकार हमारे पास कुछ विधायक जी लोग आ रहे हैं हमारे घर, अ, कुछ राशि से सहायता भी कर रहे हैं। तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है कि सरकार भी हमारी मदद कर रही है। और अब और मैम हमारा जो कॉन्फिडेंस है अब थोड़ा और बढ़ गया है कि सरकार भी हमारे साथ आ गई है, तो हमारा बच्चा मैम रह जाएगा।
तो आपने सुना कि जिस तरीके से जो बच्चा अयांश है, उनकी माता ने नेहा जी ने बताया कि आ, हम कोशिश कर रहे हैं, ये अब जिस तरह से सरकार कुछ विधायक भी हैं वो हमारी मदद कर रहे हैं, वो हमें फंड दे रहे हैं। जाहिर सी बात है कि अगर मध्यम वर्गीय परिवार है तो 16 करोड़ रुपया बहुत बड़ी बात होती है कि आ, कैसे आ, इसे अफोर्ड करे, कैसे बच्चों की इलाज कराए। तो आप भी ये वीडियो देख रहे हैं, आपसे भी हमारी तरफ से गुजारिश है कि आप जितना हो सके आप पूरी तरीके से मदद करें बच्चों की, और इसे आ, इसकी जान बचाने में आप लोग से गुजारिश है कि आप पूरी तरीके से मदद करें। तो ऐसे तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें The HD News के साथ।